दोस्तों, बहुत सारे समुद्र जीव है जिसके अस्तित्व रहस्यमय है समुद्री ताजीर बताते हैं कि वे बड़े जीव, जहाजों और इंसानों को निगल जाते थे इस वीडियो में आपको ऐसे दस समुद्री जीव से परिच्छे कराऊंगा जिसके अस्तित्व में आज भी बहुत लोग मानते हैं चलिए शुरू करें जपनिस फॉलकॉर के इसाब से ये जीव बड़े जहाजों को निगल जाते थे वे बादल जैसे आखार और साब जैसे लंबे हाथ थे ये जीव की शकल गंजों की तरह है इन शैतानी जीवों को मोतियोखे भी कहा जाता है जिसका तातपर ये है कि इनसान और जादूई शक्तियों के होते हैं ये गंजे शकल में होते हैं और समझ में ये है कि ये बहुत श्रद्दालू होते हैं योर मूर गांडर ये एक बड़े आकार का सांप है जो अंद्रूनी समुद्र में रहता है एक कहानी में बताया गया है कि एक बार थोर भगवान मचली पकड़ने जाके सांप के मूँ में काटा फसा दिये थे और उसको बड़ी तकलीफ से निकाला था ये सिर्फ पूरी दुनिया में घुमता है ये सर्फ लोकी ने बनाया था और बड़े जेंट को अंगल बोदा ने बनाया था ये इतना बड़ा जीव है पूरी दुनिया को लपेटे में ले सकता है जो अपनी खुद की दुम काट लेता है औ और एक बड़ा चक्र बनाता है। थोर भगवान ने सांप को तीसरे युद में मार दाला लेकिन उसके पॉईजन से खुद भी मर गया। कापा एक बड़ा प्रसिद्ध प्राणी है जपनिस फोलक के यकिन से जो इनसानों के शकल का और बदक के मुग का होता है। और वो इनसानों और जानवरों का कतल करता है जो भी उनके प्रांत में गुस्ते हैं। इनसानों का कतल करके उनका डीवर निकाल के फेक देता है। प स्काइला एक ग्रीक मॉंस्टर माइटॉलोजी से निकल आई है जिसका उपरी इस्सा आउरत का और नीचे का इस्सा छे कुत्तों का है स्काइला पहले से शैतान नहीं थी हकीकत में वो एक सुन्दर आउरत थी मगर हिर्शा और जहर जो पानी में घुला गया था उसे जब स्काइला ने स्नान किया तो उसका नाभी से छे कुत्ते निकल आए जिसकी वज़ा से वो एक शैतान बन गई और अपना बदला लोगों से लेने लगी और खाने लगी उदारन ओटियस और उसके छे लोग को खा गई चरिपडिस एक ऐसा समुद्री जीव जो समुद्र के अंदर पत्रों में होता है दिन में तीन बार वो जीव पानी को भोरा बना कर सारे चीजों को निगल जाता है और वापस पानी के भोरे को रोक देता है अंजाना दिखता है मगर कहलाता है कि वो समुद्री भगवान प् लिवाइथन ये समुद्री शैतान मगरमच, ड्राइगन, सांप और वेल मचली को मिला के बनाया है बाइबल के मुताबिक भगवान ने इस जीव को बनाया ताकि शैतान को बिना मुश्किल से हराया जाए मगर जब ये जीव इंसानों को मारने लगा तो भगवान उसको मारने का सोच लिया जब लिवाइथन और बहिमत की जंग होती है भगवान अपने तलवार से दोनों को मार देख गिराता है इस तरह लिवाइथन का अंत हो गया 2100 मलेशिया के समूत्री दरिंदा है इसका परिच्चे अभी साफ नहीं है जिसके शकल ये होता है इसको हजार सरवाला और हजार सिंगों वाला बताया गया है इसको बिमारियों का बाब भी बताया गया है हाइड्रा नव सरवाला सांप है टूब्रेस की बहन त्रिमिया और स्विंक सब एक मशूर ग्रीक मैटोलोजिकल दरिंदे हैं हाइड्रा का अगर कोई एक सर काड़ता था तो दो सर उग जाते थे पानी में सबसे खतरना खोता है और ये सौधन ग्रीज में रहता था इसकी दै हुआ है